उत्तर प्रदेश में चुनाव की सरगर्मियां शुरू हो चुकी हैं। जैसे निर्वाचन आयोग ने ऐलान किया कि चुनाव सात चरणों में होने हैं, वैसे वैसे उत्तर प्रदेश में जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो अपने अपने एजेंडे के साथ जनता के बीच जाना शुरू कर दी है। इससे पहले भी तमाम माध्यमों से जो राजनीतिक दल है उन्होंने जनता के बीच अपना समर्थन जुटाने की प्रयास किया है, चाहे वो रैलियां रही हों, चाहे सम्मेलन रहे हों, चाहे जनसभाएं रही हों और चाहे विकास यात्राएं रही हों, अलग अलग माध्यम से जनता के बीच अपना समर्थन जुटाने का प्रयास किया जा रहा है। और कहीं ना कहीं अब एक तरह से विपक्ष भी पूरी तरह से हमलावर है सरकार के ऊपर, और कहीं ना कहीं सरकार भी पूरी तरह से हमलावर हो चुकी है विपक्ष के ऊपर। और इस बीच एक पुरानी परंपरा जो हमेशा ही राजनीतिक पार्टियों में चली आती है वो थी दल बदलने की परंपरा। तमाम ऐसे बड़े नाम रहे जो अलग अलग पार्टी छोड़ के दूसरी पार्टी में चले गए और माना जाता रहा कि इन पार्टियों का अगर जब ये लोग दल चले जाएंगे, ये लोग चले जाएंगे तो यहाँ पर नुकसान होने की कुछ उम्मीद रहेगी। अभी हमने हाल में ही देखा जिस तरह से स्वामी प्रसाद मौर्य कई अपने विधायकों के साथ भाजपा छोड़ के समाजवादी पार्टी में चले गए। उन्होंने कहा कि मैं विपरीत परिस्थितियों में विपरीत मनोयोग के साथ मैं लगातार सरकार में काम करता रहा और अब मैं चूंकि जिस तरह से लगातार पिछड़े और दलित वर्ग की उपेक्षा हो रही थी, मैं भाजपा से त्यागपत्र दे रहा हूं और मैं समाजवादी पार्टी में जा रहा हूं। पर चुनाव के समय ही इस तरह की जो क्रियान्वयन होती है, इस तरह के जो दल बदलने की परंपरा होती है, वो चुनाव के समय ही क्यों होती है, ये सबसे बड़ा प्रश्न है। और साथ ही साथ तमाम ऐसे प्रश्न हैं जो राजनीतिक समय में, जो चुनाव के समय में है, वो हमेशा उत्पन्न होते रहते हैं और आम जनता समझ ही नहीं पाती है कि हमारा हितैषी कौन है, हमारे हिमायती कौन है, हमारा रहनुमा कौन है और कौन हमारा सच्चा हित चाहने वाला है। तो वहीं दूसरी तरफ एजेंडे की शुरुआत हो रही है। यहाँ पर आज कांग्रेस पार्टी द्वारा एक युवा मैनिफेस्टो जारी किया गया, आम आदमी पार्टी ने लिस्ट जारी की है और कहीं ना कहीं ये चुनाव, जो चुनाव बहुत दिलचस्प चुनाव होता है, कहा जाता है कि उत्तर प्रदेश ही वो रास्ता है जिससे, जिस रास्ते से होकर केंद्र की सत्ता तक पहुंचा जा सकता है। तो बहुत ही दिलचस्प चुनाव है और दिलचस्प चुनाव पर ही हमारे साथ राय रखने के लिए मौजूद हैं उत्तर प्रदेश उपभोक्ता सहकारी संघ के उपाध्यक्ष और वरिष्ठ भाजपा नेता अरिजीत सिंह जी। अरिजीत सिंह जी, आपका हमारे कार्यक्रम में स्वागत है। तो जिस तरह से आप देख रहे हैं, लगातार जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो चुनावी समर में उतर चुकी हैं और अपने अपने माध्यम से प्रचार कर रही हैं। क्या मानते हैं जिस तरह से समाजवादी पार्टी का कहना है कि हम 300 यूनिट बिजली देंगे और वो फॉर्म भी भरवा रही हैं और उन्होंने कल एक बड़ी घोषणा की है कि हम पेंशन बहाली भी करेंगे, पुरानी पेंशन बहाली करेंगे और समाजवादी पेंशन को भी 3 गुना करने का प्रयास करेंगे। क्या मानते हैं चुनाव पर क्या असर पड़ने वाला है?
देखिए, समाजवादी पार्टी चाहे जितने भी वादे करे, जनता को अपने किसी भी बात से वो भ्रम में नहीं ला सकती। कारण है कि 2012 से 2017 तक श्री अखिलेश यादव जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। इन्होंने कानून व्यवस्था के नाम पर, बिजली के नाम पर, भ्रष्टाचार मुक्त शासन देने के नाम पर, जनता को सुविधा देने के नाम पर, युवाओं को रोजगार देने के नाम पर जो जो इन्होंने कुकृत्य किया है, यह समय काफ़ी बहुत पुराना नहीं है, पीछे पाँच वर्ष के पहले का ही पाँच वर्ष का इनका कालखंड है, कार्यकाल है, उसको लोगों ने देखा है, महसूस किया है। और वह एक बार जब वो अखिलेश यादव के मुख्यमंत्री काल का जो पाँच साल का जब दृश्य लोगों की नज़र पर आता है, उनके दिमाग पर जब लोग सोचते हैं तो लोग भया भयभीत हो जाते हैं और पुनः अखिलेश यादव को उत्तर प्रदेश की जनता स्वीकार नहीं कर सकती। मैं समझता हूं कि आने वाले किसी भी चुनाव में समाजवादी पार्टी के साथ उत्तर प्रदेश की जनता का समर्थन प्राप्त नहीं हो सकता।
हर एक व्यक्ति विशेष की एक शुरुआत होती है, तो अरिजीत जी आपकी शुरुआत कहाँ से हुई, किस तरह से राजनीति में आपने पृष्ठभूमि में आपने कदम रखा?
देखिए, मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूं और छात्र जीवन में ही मैं राष्ट्रीय स्वयं संघ के एक स्वयंसेवक के रूप में, एक बाल स्वयंसेवक के रूप में मैं इस विचारधारा से जुड़ा। छात्र जीवन में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के सदस्य के रूप में, उसके कार्यकर्ता के रूप में हमने संगठन को मजबूत करने का कार्य किया और उसके बाद वकालत और पत्रकारिता करने के साथ-साथ मैं भारतीय जनता पार्टी में सक्रिय हुआ। 2012 में भारतीय जनता पार्टी ने हमको उत्तर प्रदेश की मऊ सदर विधानसभा सीट से प्रत्याशी भी बनाया। भारतीय जनता पार्टी में संगठन में मैं विभिन्न दायित्व पर भी रह कर के संगठन का कार्य किया और अभी करीब डेढ़ सौ वर्ष पूर्व हमें उत्तर प्रदेश उपभोक्ता सहकारी संघ के उपाध्यक्ष का दायित्व निभाने की जिम्मेदारी प्राप्त हुई है।
हम लगातार देख रहे हैं कि आपने बताया कि जिस तरह से पूर्वांचल के बाहुबलियों में शुमार मुख्तार अंसारी के खिलाफ आपने मऊ सदर से चुनाव लड़ा, क्या मानते क्या कुछ चुनौतियां आपके सामने आई और क्या कुछ आपने उस दौरान देखा?
देखिए, माफियाओं का जन्म उत्तर प्रदेश की राजनीति में बहुजन समाज पार्टी और समाज पार्टी समाजवादी पार्टी ने इनको स्थापित किया। अगर पिछले पंद्रह वर्ष, पंद्रह बीस वर्ष के कालखंड की तरफ हम जाएं तो उत्तर प्रदेश में सत्रह से पहले, 2017 से पहले दस वर्ष का शासन समाजवादी पार्टी का था और पाँच वर्ष का शासन मायावती जी का था। यानी अगर पंद्रह वर्ष का कालखंड देखें तो इन कालखंडों में वही माफिया जो जिसको बसपा ने संरक्षण दिया अपनी सरकार में, और वही माफिया जब समाजवादी पार्टी की सरकार आती है तो वो समाजवादी पार्टी की सरकार के साथ आ, आ जाते हैं और उनको सपा के मुख्यमंत्री श्रीमान अखिलेश यादव जी ने उनको संरक्षण देने का काम किया।
जब हम सत्रह में उत्तर प्रदेश की सरकार में आते हैं, माननीय मोदी जी के संरक्षण में, उनके आशीर्वाद से, और पूज्य योगी आदित्यनाथ जी महाराज जब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री होते हैं, तो इन माफियाओं ने जो पिछले सत्रह से पहले जो पंद्रह वर्ष के कालखंड में जो साम्राज्य स्थापित किया था, जो जनता का शोषण किया था, जमीनों पर कब्जा करने का काम किया था और अपने अपराध से लोगों को भयभीत करके धनुगाही करने का काम किया था, वह सब इस सरकार में पूज्य योगी जी ने उस उनके पूरे उस काले कारोबार को, उस काले काले कारोबार से बनाए हुए उनके काले साम्राज्य को ध्वस्त कर दिया। और आज वो सभी अपराधी या तो जेल में है या प्रदेश की सीमा से बाहर हैं, या वो पुलिस मुठभेड़ में पुलिस पर कानून व्यवस्था को चुनौती देने का काम किया तो एनकाउंटर में उनको मार मारा मारा भी गया।
हम लगातार देख रहे हैं कि जो पुरानी परंपरा है, जो अभी मैंने चर्चा भी की थी कि दल बदलने परंपरा है, जिस प्रकार से स्वामी प्रसाद मौर्य जो कि उत्तर प्रदेश सरकार में श्रम एवं सेवायोजन मंत्री थे, बड़ा पद था और बड़ा नाम था और पिछड़े वर्ग के बड़े नेता माने जाते हैं, वो अभी हाल में ही उन्होंने अपने सात से आठ विधायकों के साथ, जो उनके समर्थक विधायक थे, उनके साथ हमारी पार्टी की सदस्यता ली है और साथ ही साथ धर्म सिंह सैनी और दारा सिंह चौहान जैसे बड़े नाम भी अभी हाल में ही समाजवादी पार्टी में शामिल हुए हैं। क्या मानते हैं, क्या कोई असर पड़ेगा चुनाव पर?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये श्री स्वामी प्रसाद मौर्य, श्री दारा सिंह चौहान, श्री धर्म सिंह सैनी, इन लोगों के जाने से कहीं कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। ये तो वो नाम है जो दगे हुए कारतूस थे, ये वे नाम हैं जो दगे हुए कारतूस थे। और रह, रह गई ओबीसी की बात, जिसे एक माहौल बनाने का प्रयास किया, एक परसेप्शन बनाने का प्रयास समाजवादी पार्टी ने किया और इन लोगों ने भी कहा, प्रयास किया, लेकिन वह कहीं से कोई प्रभाव पड़ने वाला नहीं। कारण क्या है आप देखिए, एक बार आप नज़र उठाइए, 2014 में जब देश में लोकसभा का चुनाव होता है और भारतीय जनता पार्टी ने माननीय नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार पार्टी जब बनाती है, और 14 के चुनाव में केवल उत्तर प्रदेश का, पूरे देश का ओबीसी समाज, वो पूरे देश का अगड़ा समाज, माने पूरे देश का सर्व समाज भारतीय जनता पार्टी के साथ आता है। ये लोग क्या बात करेंगे, 2014 के लोकसभा चुनाव में ये दारा सिंह चौहान चुनाव लड़े थे बहुजन समाज पार्टी से, बुरी तरह पराजित हुए। यही हाल स्वामी प्रसाद मौर्य जी का था, ये लोग बसपा में थे। 14 में ही यह पूरा समाज जो आज ओबीसी की लोग बात करते हैं, ये मोदी जी का नेतृत्व स्वीकार किया और आज भी उनके साथ है। 14 में जब इन लोगों ने देखा कि इनके वर्ग के लोग, ये सारे के सारे लोग भारतीय जनता पार्टी के साथ हो गए हैं, भाजपा के अनुयायी हो गए, तो इन लोगों ने मजबूरी में अपने समाज के लोगों का अनुसरण करते हुए ये लोग भारतीय जनता पार्टी के शरण में आए और 2017 में इनको भारतीय जनता पार्टी से टिकट मिला, ये विधायक बने और मंत्री बने। इनको तो भारतीय जनता पार्टी का एहसान मानना चाहिए। ये अगर ये भारतीय जनता पार्टी में ना भी आते तो भी ओबीसी समाज हमारे साथ था, भारतीय जनता पार्टी के साथ था, माननीय मोदी जी के नेतृत्व में विश्वास कर रहा था और लोगों ने चौदह में समर्थन भी किया। ये प्रमाणित तथ्य है। ये तो अपना कैरियर बताने बनाने के लिए ये अपने समाज का अनुसरण करते हुए उनके पीछे पीछे भाग के भारतीय जनता पार्टी में आए। तो ऐसे लोगों के जाने से क्या मतलब है? समाज में आज भी ये, यह धारणा लोगों के अंदर बन गई कि ये सब ये विधायक मंत्री और सांसद बनने वाले लोग हैं, इनको अपने समाज से कोई लेना देना नहीं है। इसलिए पाँच साल ये मंत्री पद का उपयोग और उपभोग करने के बाद अगर ये आज कुछ कहते हैं तो उसमें कोई उसका मतलब नहीं है, उसका कोई प्रभाव नहीं है। और इनके बल पर अगर अखिलेश यादव जी अगर मुंगेरी लाल के सपने देखते हो कि हम कभी सरकार में आ भी सकते हो, तो ये बहुत ही हास्यास्पद विषय है। उनको देखना चाहिए, मनन करना चाहिए कि इसके पीछे का क्या इतिहास है, ये लोग कब भारतीय जनता पार्टी में आए, इनका इनका अस्तित्व क्या है। ये तो बीजेपी के नाते इनका अस्तित्व था, बीजेपी छोड़ के चले गए, इनका काम खत्म हो गया। और इनके छोड़ने के पीछे मैं कारण भी बता दूं, अगर आप अनुमति दें तो मैं बहुत शॉर्ट में बता दूं कि स्वामी प्रसाद मौर्य जी तो अपने बेटे को टिकट चाहते थे, उनको टिकट देने से मना किया गया, इसलिए उन्होंने रास्ता बनाया। और दारा सिंह चौहान जी मऊ जनपद के मधुबन विधानसभा से विधायक हैं। यह निश्चित रूप से जो उनके काम थे, उनके जो कारनामे थे, उसके नाते अगर वो मधुबन विधानसभा से प्रत्याशी होते तो उनको चुनाव हारना था। वो सीट बदलना चाहते थे, लेकिन पार्टी तैयार नहीं हुई कि भाई आप जहाँ से विधायक थे हैं, आप आपको मंत्री पार्टी ने बनाया, आपने बहुत सारे काम किए होंगे, आप अपने समाज के बहुत बड़े नेता हैं, तो आप चुनाव लड़िए जहाँ से आप विधायक हैं, फिर सीट बदलने की क्या जरूरत थी। तो वो हार के डर से, और जब पार्टी ने सीट बदलने से मना कर दिया तो उन्होंने एक नए समीकरण में अपना भविष्य खोजने का प्रयास किया और उसी के तहत वो समाजवादी पार्टी में गए। ऐसे ही अन्य विधायक भी जो तो पाँच सात जो गए हैं लोग, ये सिर्फ सिर्फ अपने भविष्य को देखते हुए गए हैं, क्योंकि इनके कर्म ऐसे थे कि जनता इनको पुनः स्वीकार नहीं करेगी।
पर पर नेताओं का कहना था कि हम लगातार पाँच साल विपरीत परिस्थितियों में हमने काम किया, विपरीत मनोयोगों में काम किया, पिछड़े और दलित वर्ग की यहाँ पर लगातार उपेक्षा हो रही थी, इसलिए हम पार्टी छोड़कर जा रहे हैं।
भाई भारतीय जनता पार्टी में अगर देखा जाए तो अगर ये पाँच अगर उपेक्षा होती थी हो रही थी तो ये पाँच साल क्या कर रहे थे? वो भी अधिसूचना जारी होने के बाद इनका ज्ञान चक्षु खुला कि अरे ये तो उपेक्षा हो रही थी। ये सब झूठ बोलने वाले लोग हैं। ऐसे ही जब ये बसपा को छोड़ के आए तो ऐसे ही राग अलाप रहे थे। फिर आने वाले समय में ये स्थायी लोग तो है नहीं कि जब कभी सपा को छोड़ेंगे तो फिर यही राग अलापेंगे। तो जनता भी इस विषय को जान गई है। ये सारे बेकार सी बातें हैं। और पिछड़ों की बात करते हैं भारतीय जनता पार्टी, आप पूरे राष्ट्रीय स्तर पर समग्र दृष्टि से देखिए, भारतीय हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी, वो हालांकि हम लोग उनको किसी जाति या किसी वर्ग से नहीं की दृष्टि से नहीं देखते हैं, लेकिन जब ये लोग इस तरह की बात करते हैं तो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी अच्छे पिछड़े वर्ग वर्ग से आते हैं। हालांकि उनको सर्व समाज का अगड़ा पिछड़ा दलित सबका उनको समर्थन प्राप्त है। तो ये लोग कहाँ है पिछड़ों के नेता हो गए? ये तो अपने के लिए नेता है, ये किसी समाज के लिए नेता नहीं है, ये स्वयं के लिए नेता है। ये खुद के लिए जीते हैं, खुद के लिए राजनीति करते हैं और खुद के ही फायदे के लिए दल बदलने का कार्य करते हैं।
नेतागिरी के साथ साथ एक सबसे बड़ा काम होता है वो होता है समाज सेवा। जैसा कि हम जानते हैं कि आपकी पहचान समाज सेवी के रूप में है, तो समाज सेवा किस रूप में आप करते हैं, किस तरह से लोगों को एक अपने प्रकार से सहायता पहुंचाते हैं?
देखिए, हम जनता से जुड़े हुए लोग हैं। एक भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के एक स्वयंसेवक के रूप में हम लोग को यह संस्कार दिया जाता है कि अगर हम सामाजिक क्षेत्र में हैं, राजनीतिक क्षेत्र में हैं, तो हमारा मूल धर्म है जनता की सेवा करना। हम सेवा के कार्य के लिए राजनीतिक क्षेत्र में आए हैं, हमारा कोई और अलग एजेंडा नहीं है। समाज के सुख दुख में शामिल होना, अपनी क्षमता के अनुसार किसी ज़रूरतमंद की मदद करना, हर परिस्थिति में, चाहे कोई महामारी हो, कोई आफत, कोई और प्राकृतिक आपदा आ जाए, उसमें भी अपनी शक्ति के सामर्थ्य के अनुसार अपने उनके साथ खड़े रहना, उनका सहयोग करना, इस तरह से हम लोग सामाजिक सेवा का कार्य करते हैं व्यक्तिगत स्तर पर भी, और प्रायः भारतीय जनता पार्टी के संगठन की तरफ से भी निर्देश प्राप्त होते हैं। जैसे अभी कोरोना की महामारी थी, दो चरणों में जो जो कोरोना पिछले हम लोग जो देखे हैं, उसमें भी हमारे संगठन का निर्देश था। हम लोग गांव-गांव जाते थे, कोरोना पीड़ितों के की सेवा में जाते थे, गांव में मास्क बांटने का काम, सैनिटाइजर बांटने का, ये भी क्या किया जाता, जाता था। ऐसे ही राष्ट्रीय स्वयं संघ के स्वयं सेवक होने के नाते भी समय समय पर आरएसएस के द्वारा भी ये सेवा के कार्य किए जाते हैं और उनके मार्गदर्शन निर्देशन में हम लोग व्यक्तिगत स्तर पर भी और संगठन के माध्यम से ये सेवा का कार्य अनवरत करते रहते हैं।
विपक्ष लगातार हमलावर है योगी सरकार का। योगी सरकार ने केवल केवल छलने का काम किया है, क्या कहना चाहेंगे इस बात पर?
देखिए, विपक्ष के पास अब कोई विषय रहा नहीं है। उनका समाजवादी पार्टी का कुनबा ही बिखर गया। मायावती जी नेपथ्य में हैं, उनका कहीं अता पता नहीं है। तो अब चुनाव का समय है, तो विपक्ष के पास जब कोई मुद्दा और कोई विषय नहीं रहेगा तो यही उटपटांग विषय रखेंगे। उन्होंने कुछ किया नहीं। पूरे पाँच साल में जो विपक्ष में जो लोग थे, ये कहीं दिखाई दिए क्या है आपको? अगर भारतीय जनता पार्टी की कोई नीति गड़बड़ थी, भारतीय जनता पार्टी के का कानून कानून व्यवस्था में कोई दिक्कत थी, ये लोग कभी सड़क पर उतरे? चाहे मुला अखिलेश यादव जी हों, चाहे मायावती जी हों, ये लोग कभी इन्होंने कभी चुनौती दिया, कभी कभी कोई आंदोलन किया? कहीं नहीं किया। ये लोग अपने अपने घरों में थे, विदेश यात्राओं में कर रहे थे, ऐश कर रहे थे, इनको जनता के से कुछ मतलब नहीं था। अब चुनाव आ गया है तो ये बरसाती मेढक की तरह ये टर टर कर रहे हैं। तो टर टर करेंगे तो भाजपा का, चूंकि भाजपा के खिलाफ चुनाव लड़ना है तो तारीफ तो करेंगे नहीं, तो उनकी मजबूरी है कि वो कुछ ना कुछ आरोप लगाएंगे। जनता है, सब जानती है। और उत्तर प्रदेश, पूरा का पूरा उत्तर प्रदेश, पूज्य योगी जी ने जो कानून व्यवस्था जो स्थापित की, जो माफियाओं को ठीक करने का काम किया और ज़रूरत पड़ने पर ठोकने का काम जो भी काम किया, ये पूरे उत्तर प्रदेश की जनता काफ़ी प्रसन्न है कि पुनः योगी जी यहाँ में और जो विकास का कार्य हुआ। आप देखिए चारों तरफ, आप अगर घर से बाहर निकलिए उत्तर प्रदेश में किसी दिशा में चले जाइए, आपको दिखेगा कि किस तरह से सड़कों का जाल बिछा हुआ है। फोर लेन और सिक्स लेन सड़कें, एक्सप्रेस वे। अभी हमारे गोरखपुर पूर्वांचल में देखिए, अभी एम्स की स्थापना गोरखपुर में हुई, जो खाद कारखाना कब का सन सत्तर के आसपास का बंद था उसको बनाया गया, अब नीम कोटेड यूरिया का निर्माण होगा। ऐसे पूरे उत्तर प्रदेश के प्रत्येक जिले में मेडिकल कॉलेज का निर्माण हो रहा है। ये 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 मतलब ऐसी चीज़ें हैं जो आदमी सपने में भी, मैं खुद भी बता, मैं कह सकता हूँ अपने लिए भी कि मैं भी नहीं कभी सोच सकता था कि प्रत्येक ज़िले में मेडिकल कॉलेज होगा हम लोग के राजनीति में रहते हुए, वो भी इतने कम समय में। ये सब बहुत ही मतलब अकल्पनीय चीज़ें, अद्भुत विकास हुआ उत्तर प्रदेश के अंदर। और विपक्ष के पास किसी प्रकार का कोई जगह नहीं है। अब वो अनर्गल प्रलाप करेंगे, उल्टे सीधे आरोप लगाएंगे ताकि समाज में चुनाव में उनकी उपस्थिति बन सके। केवल उपस्थिति बनाए रखने के लिए पार्टी टूटे ना, पार्टी जीवित रहे, इसलिए ये समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी चुनाव के मैदान में है। और कांग्रेस का तो कोई मतलब नहीं, कांग्रेस तो उत्तर प्रदेश अप्रासंगिक हो गई है। कांग्रेस के नाम पर न कोई वोट है, न कोई कांग्रेस का कोई नाम लेवा है।
अरिजीत जी, मीडिया सशक्त माध्यम में अपनी बात कहने का, तो प्राइम टीवी के माध्यम से जनता के लिए क्या कहना चाहेंगे?
मैं उत्तर प्रदेश की महान जनता से हाथ जोड़ करके आग्रह करता हूं कि उत्तर प्रदेश के उज्जवल भविष्य के लिए, भारत माता की जय करने के लिए, अपनी पहचान बनाए रखने के लिए, क्योंकि उत्तर प्रदेश ही से ही केंद्र की राजनीति का, केंद्र की सरकार का रास्ता खुलता है, जाता है। इसलिए आने वाले उस भविष्य की भी चिंता करते हुए कि हमारे देश की सीमाएं सुरक्षित रहें, हमारा देश संप्रभु बना रहे, हम हमारे देश का जो भूगोल सुरक्षित रहे और हमारे देश के अंदर ही एक अदृश्य पाकिस्तान को बनाने वाले, उनको जो संरक्षित करने वाले जो तत्व हैं, चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो, चाहे समाजवादी पार्टी हो, चाहे बहुजन समाज पार्टी हो, इनको कहीं से भी अवसर न प्राप्त हो सके कि इस भारत माँ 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 भारती के नक्शे पर को खंडित करने का, फिर से इनको कुछ प्रयास करने का अवसर प्राप्त हो सके। ये देश के साथ जो बाहरी शक्तियां हैं, जो विदेशी शक्तियां हैं, उनके सामने कभी घुटने टेकने का अवसर प्राप्त न हो सके और ये भारत माता की जय आज जो हो रही है उसी गति से होती रहे। उत्तर प्रदेश सहित भारत का विकास हो, हमारे आने वाली पीढ़ियां भी स्वाभिमानी हो और सब के सब राष्ट्र प्रेम से ओतप्रोत हों। एक अखंड भारत, एक उज्जवल भारत, एक विकसित भारत आने वाले समय में दिखाई दिए दिखाई दे। इसलिए मैं उत्तर प्रदेश की महान जनता से आग्रह करता हूं कि आप सब लोग भारतीय जनता पार्टी को पूरे मनोयोग के साथ आप वोट करें और पुनः उत्तर प्रदेश में पूज्य योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार को बनाएं, ताकि जो आने वाला जो पाँच साल आएगा उसमें जो भी थोड़े बहुत जो ये कट्टे छाप कुछ अपराधी छुप के बैठे उठे होंगे उनका भी खात्मा हो जाएगा और विकास की जो धारा आगे बढ़ी है ये और भी बड़े रूप में बढ़ेगी, ताकि उत्तम उत्तर प्रदेश, एक विकसित उत्तर प्रदेश, एक कानून राज वाला उत्तर प्रदेश स्थापित हो और उत्तर प्रदेश में जो राम राज की हम परिकल्पना करते हैं वह राम राज्य भी भारतीय जनता पार्टी के सरकार के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में स्थापित हो सके।
तो ये थे हमारे साथ उपभोक्ता सहकारी संघ के उपाध्यक्ष और वरिष्ठ भाजपा नेता अरिजीत सिंह जी का कहना है कि जिस तरह से उत्तर प्रदेश में योगी सरकार ने अद्भुत विकास का एक उदाहरण पेश किया है, वो यहाँ की जनता हमेशा याद रखेगी और जनता विपक्ष के किसी भी छलावे में ना आकर दोबारा योगी सरकार को इस सत्ता में लाने का प्रयास करेगी और जो विकास की धारा है जो अब तक बही है वही विकास के द्वारा उत्तर प्रदेश में दोबारा बहती नजर आएगी, क्योंकि जो काम इन्होंने किए हैं वो आज तक किसी भी सरकार ने उत्तर प्रदेश में नहीं किया है। ये जनता 2022 में दोबारा उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को बहुमत पर जिताती नजर आएगी। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार फिर किसी नए व्यक्ति के साथ होगी मुलाकात। तब तक के लिए मुझे यार, यार नमस्कार।